एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में सैमी नाम की एक जिज्ञासु छोटी गिलहरी रहती थी। सैमी हमेशा नई चीजें तलाशने और नए दोस्त बनाने के लिए उत्सुक रहता था। एक धूप वाले दिन एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर छलांग लगाते समय उसकी नजर एक छिपे हुए उपवन पर पड़ी। उस उपवन में सैमी को चमकदार पत्तियों वाला एक जादुई पेड़ मिला जो हीरे की तरह चमक रहा था। सैमी का दिल उत्साह से भर गया क्योंकि वह पेड़ पर चढ़ गया और उसकी कुछ चमचमाती पत्तियां तोड़ लाया। अचानक ओलिवर नाम का एक बुद्धिमान बूढ़ा उल्लू उसके सामने आया। ओलिवर ने सैमी को उसके कार्यों के परिणामों के बारे में चेतावनी दी। जादुई पेड़ ताकत और जीवन शक्ति के लिए अपनी पत्तियों पर निर्भर था। सैमी को दोषी महसूस हुआ और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने तुरंत पत्तों को पेड़ पर उनकी सही जगह पर लौटा दिया। जैसे ही उसने ऐसा किया, पेड़ नई ऊर्जा से चमकने लगा। कृतज्ञता में पेड़ ने सैमी को एक विशेष उपहार दिया, बलूत का फल की असीमित आपूर्ति। उस दिन से सैमी को प्रकृति और उसके चमत्कारों का सम्मान करने का महत्व समझ में आया। उन्होंने एकता और मित्रता को बढ़ावा देते हुए जंगल में अन्य जानवरों के साथ अपने बलूत के फल बांटे। सैमी के निस्वार्थ कार्य ने सभी को अपने परिवेश की सराहना करने और उसकी देखभाल करने के लिए प्रेरित किया। कहानी का उपदेश यह है कि हमें हमेशा प्रकृति की सुंदरता का सम्मान और रक्षा करनी चाहिए। ऐसा करके हम एक सामंजस्यपूर्ण दुनिया बना सकते हैं जहां दया और उदारता पनपती है।